सो Hi Everyone, फिर से एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सबके पास राशन कार्ड है और आप सब झारखंड के रहने वाले हैं और अभी तक आप लोग जो है पेट्रोल सब्सिडी का बेनिफिट नहीं उठा पा रहे हैं तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही Important होने वाली है। आज मैं बताऊंगा कि घर बैठे ऑनलाइन कैसे पेट्रोल सब्सिडी के लिए आवेदन करेंगे। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आए या फिर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले तो आप लोग खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाना है। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग इस पोर्टल पे आ जाते हैं तो ऊपर में जो है ऑनलाइन का एक आइकन मिल जाता है, इस पर कर्सर को लेकर के आना है। अब आप लोग को यहाँ पे दो चार ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे जो सेकंड में देख रहे हैं ऑनलाइन आवेदन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप सब E R C M S अनुरोध के पेज पर आ जाते हैं। तो यहाँ से आप लोग ऑनलाइन एक राशन कार्ड बना सकते हैं, यानी कि न्यू राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं।
तो फिलहाल हम लोग को पेट्रोल सब्सिडी के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है।
तो यहाँ पर जो कार्ड होल्डर लॉगिन का एक आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे राशन कार्ड में दो तरह से लॉगिन हो सकते हैं। एक आपको जो है आधार का ऑप्शन मिल जाता है, एक आपका राशन कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। तो हम यहाँ पे राशन कार्ड के द्वारा लॉगिन होने वाले हैं। तो यहाँ पे जो नीचे लॉगिन का आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेते हैं। अब हम लोग जो है राशन कार्ड लॉगिन वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे राशन नंबर को इंटर कर लेना है। उसके बाद कार्ड टाइप में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कि आपका जो राशन कार्ड है वो पीएच कार्ड है, यानी कि लाल कार्ड है या फिर ग्रीन कार्ड है, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड को इंटर कर लेना है। तो पासवर्ड में यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली के आधार का जो है लास्ट फोर डिजिट को इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा जिस टाइप का है कैप्चा को भर लेना है। देन लॉगिन वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। अब आपके आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है यानी कि लिंक है, उसमें एक ओटीपी भेजा गया होगा, उसको यहाँ पे भर लेना है। देन सबमिट वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। अब आप सबका डैशबोर्ड यहाँ पे खुल जाता है, जिसमें आप लोग का डिटेल्स देखने को मिल जाता है। अब आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे देखेंगे तो आपके राशन कार्ड में जितना मेंबर ऐड है सभी का डिटेल्स भी यहाँ पे शो रहता है, यानी कि मेंटेन रहता है।
अब यदि आप लोग पेट्रोल सब्सिडी के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग साइड बार में देख रहे होंगे अप्लाई फॉर पेट्रोल सब्सिडी का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद अप्लाई फॉर पेट्रोल सब्सिडी वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है।
नीचे यहाँ पर परिवार के किसी एक सदस्य को जो है सेलेक्ट कर लेना है। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके परिवार में जितने लोगों का राशन कार्ड में नाम है सभी का नेम यहाँ पे शो हो जाता है, तो किसी एक को सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद नीचे यहाँ पे उनके आधार नंबर को इंटर कर लेना है। जब आप लोग आधार नंबर को भर लेते हैं उसके बाद जो वेरीफाई वाला आइकन है उस पर क्लिक करके जो है आधार को वेरीफाई कर लेना है। जब आप लोग का आधार नंबर वेरीफाई हो जाता है तब आप लोग का जो है सेकेंड स्टेप यहाँ पर खुल जाता है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है।
यहाँ पर सिलेक्ट मेंबर में आप लोग जिनके नेम से पेट्रोल सब्सिडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके नेम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद select option to apply for petrol subsidy में यहाँ पे एक बॉक्स नज़र आ रहा होगा, तो इस बॉक्स को टिक कर लेना है। अब यहाँ पर व्हीकल नंबर को इंटर कर लेना है, यानी कि आपका गाड़ी का संख्या क्या है, गाड़ी नंबर क्या है, उसको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद जो है गाड़ी किनके नेम से है उनके नेम को, यानी कि गाड़ी के ओनर के नेम को यहाँ पे इंटर कर लेना है। उसके बाद नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे फादर या फिर हस्बैंड के नेम को इंटर कर लेना है, यानी कि आप लोग जिनके नेम से पेट्रोल सब्सिडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके पेरेंट्स का नेम क्या है, यानी कि उनके पिताजी का नाम क्या है या फिर उनके हस्बैंड का नेम क्या है, तो उनको यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर डीएल संख्या को भर देना है, यानी कि आपका ड्राइवरी लाइसेंस नंबर क्या है उस नंबर को यहाँ पे इंटर कर लेना है। एंड यहाँ पे नीचे जो गेट ओटीपी का एक आइकन देख रहे हैं इस पर क्लिक कर लेना है। अब आपके नंबर पे जो है एक ओटीपी संख्या भेजा जाता है, तो उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेना है, यानी कि भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कंसेंट दे देना है and apply for petrol subsidy वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों ने जो अभी पेट्रोल सब्सिडी के लिए ऑनलाइन आवेदन करा वो सक्सेसफुली सक्सेस हो चुका है, यानी कि आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने एक पॉपअप भी आ जाता है, the request for petrol subsidy for the month of April 2024 for member, आपका नेम लिखा हुआ रहता है। तो इस तरह का कुछ एक पॉपअप आ जाता है। और अगर आप लोग ये देखना चाहते हैं कि अभी जो आप लोगों ने फॉर्म को सबमिट करा वो सबमिट हुआ है कि नहीं हुआ है, वो देखना चाहते हैं तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे जो देख रहे हैं पेट्रोल सब्सिडी स्टेटस, इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट मंथ में आप लोग मंथ को सेलेक्ट कर लेंगे, यानी कि आप लोग कौन से मंथ में जो है पेट्रोल सब्सिडी के लिए ऑनलाइन आवेदन करा है उस मंथ को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है। सर्च वाले आइकन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोग का यहाँ पे स्टेटस शो हो जाता है कि आप लोग का पेट्रोल सब्सिडी के लिए अप्रूव हुआ है कि नहीं हुआ है।
एग्जाम्पल के लिए आप लोग मेरा यहाँ पे स्टेटस देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है petrol subsidy request successfully submitted, waiting for DTO approval, यानी कि हमें कुछ दिनों का इंतज़ार करने के लिए बोला जा रहा है। जब डीटीओ ऑफिसर के द्वारा अप्रूवल मिल जाएगा उसके बाद जो है पेट्रोल सब्सिडी का पैसा हमको मिलने लगेगा। यदि आप सबका भी स्टेटस में इसी तरह का बता रहा है तो आप लोग को कुछ दिन का वेट करना है। उसके बाद जब आप लोग का अप्रूवल मिल जाता है तो आप लोगों ने जो बैंक अकाउंट नंबर दे रखा है उसमें जो है प्रति माह पेट्रोल सब्सिडी का पैसा भेज दिया जाता है। तो आई होप इस वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे जो है पेट्रोल सब्सिडी के लिए ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से किया जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक से ज़रूर करना। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।